Hello friends, welcome to our channel 360 degree engineer. आज की हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स ट्रांसफार्मर का जो Magnetizing Current Test, इसी को ये Excitation Current Test, even transformer का नो लोड टेस्ट भी कुछ लोग बोलते हैं, लेकिन ये बेसिकली ट्रांसफार्मर का Magnetizing या Excitation Current Test के बारे में है। ये एक्साइटेशन करंट क्यों करते हैं, इसका पर्पस क्या है और ये कैसे करते हैं, और इसका जो बेसिक ओवरव्यू से लेकर सारे डिटेल आज के वीडियो में हम लोग समझ लेंगे। से ये हमारा ट्रांसफार्मर का एक बहुत ही सिंपल टेस्ट है और इससे आपको क्या-क्या पता चलेगा वो सारे डिटेल्स आज के वीडियो में समझ लेंगे फ्रेंड्स। सबसे पहले इसको समझने के लिए आपको ट्रांसफार्मर का जो ऑपरेशन उसको समझना थोड़ा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड्स। जैसे आप ट्रांसफार्मर का कोर एक सिंगल फेज ट्रांसफार्मर में ले रहा हूँ, थोड़ा आसान इजी एक्सप्लेनेशन के लिए इस ट्रांसफार्मर कोर में जैसे ये हमारा प्राइमरी वाइंडिंग है, ऐसे हम लोग का ये सेकेंडरी वाइंडिंग है। जैसे हमारा प्राइमरी वाइंडिंग में हम लोग सप्लाई वोल्टेज देते हैं, जैसे ही वोल्टेज दे देगा तो हम लोग को क्या मिलेगा, करंट फ्लो होगा। उस करंट का वजह से हमको फ्लक्स क्रिएट होगा फ्रेंड्स, हमारा कोर में हमारा फ्लक्स क्रिएट होगा और उस इसी फ्लक्स को हम लोग Magnetizing फ्लक्स बोलते हैं और जो करंट जा रहा है उसको हम लोग Magnetizing करंट बोलते हैं। जैसे ही फ्लक्स हुआ था इसके बाद हमारा ये जो हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट करेगा, इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ नहीं है पहले, इसीलिए हमारा ट्रांसफार्मर में थोड़ा सा इंडस करंट आता है इनिशियली। जैसे ही इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगा हमारा जो बैलेंस वोल्टेज का वीपी माइनस ई का वजह से जो करंट बनेगा वो हमारा Magnetizing करंट होगा, वो थोड़ा कम होगा बाद में। सो, सो इनिशियली हमारा जो जैसे ही हमारा करंट गया इसकी वजह से जो फ्लक्स बना था, जो फ्लक्स का वजह से जो हमारा फ्लक्स है, rate of change of flux है, अल्टरनेटिंग फ्लक्स है, क्योंकि हमारा करंट भी अल्टरनेटिंग करंट है। सो जो flux rate of change of flux का वजह से इंड्यूस्ड ईएमएफ है प्राइमरी में भी और सेकेंडरी में भी इंड्यूस्ड होगा, ई वन और ई टू रेस्पेक्टिवली। और जैसे ही इंड्यूस्ड ईएमएफ क्रिएट होगा इसके बाद है फ्रेंड्स, अगर इसमें सेकेंडरी में अगर हमारा पास सेकेंडरी में अगर लोड है उसके बाद सेकेंडरी में <coughs> जैसे ही करंट होते हैं उस करंट का वजह से जो हमको सेकेंडरी में क्या होगा फ्रेंड्स, हमको फ्लक्स क्रिएट होगा, इसी फ्लक्स भी इसी कोर में होगा। वो फ्लक्स क्या होगा हमको इसमें प्राइमरी में जो भी हमारा फ्लक्स है एज पर लेंस है, वो हमारा जो मेन इसका कॉज ऑफ इसका फ्लक्स का जो मेन कॉज ऑफ कॉज है फ्रेंड्स, वो इसका ईएमएफ इंड्यूस होने का वजह से है। और जो करंट क्रिएट हुआ उसकी वजह से वो करंट हुआ था हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ का वजह से है।
इंड्यूस्ड ईएमएफ क्रिएट हुआ फ्लक्स का वजह से। सो इसका जो मेन कॉज को अपोज करेगा इसका ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा। सो जैसे ही फ्लक्स कम होगा है तो इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ कम होगा। सो इसका जो V minus E बढ़ेगा, सो इसकी वजह से करंट बढ़ेगा। सो इसकी प्रोपोर्शनली हमारा क्या होगा, जैसे ही इस फ्लक्स का वजह से हमको एक काउंटर फ्लक्स क्रिएट होगा फ्रेंड्स, ठीक है, हमको एक काउंटर फ्लक्स क्रिएट होगा, उस फ्लक्स का वजह से जो नेट फ्लक्स है हमको, ठीक है, जो मेन फ्लक्स ही रहेगा, ठीक है। इसीलिए हमको ट्रांसफार्मर को कांस्टेंट फ्लक्स डिवाइस बोलते हैं क्योंकि इसका फ्लक्स है कांस्टेंट है, ठीक है फ्रेंड्स। सो अभी ये ट्रांसफार्मर में जिसका जो करंट है इनिशियली जो करंट ले रहे हैं नो लोड कंडीशन पे, वो आपको Magnetizing करंट बोलते हैं इसको हम लोग को, ठीक है फ्रेंड्स। उसी करंट को हम लोग को मेजर करना है, उस करंट का वजह से हमको बहुत सारे चीज़ पता चल जाएगा फ्रेंड्स। अगर आपका ट्रांसफार्मर में इसका प्राइमरी में कोई भी आपको इंटरटर्न शॉर्ट है या नहीं है तो कोई भी वाइंडिंग शॉर्ट हो गया, नहीं है तो वाइंडिंग ओपन हो गया, वो सारी चीज़ आपको प्राइमरी वाइंडिंग का Excitation करंट मेजर करने से पता चल जाएगा। जै-, सो आपको जैसे आपको ट्रांसफार्मर का इक्विवेलेंट सर्किट देखेगा तो फ्रेंड्स ट्रांसफार्मर का ये हमारा प्राइमरी का रेसिस्टेंस है, ये इसका इंडक्टेंस है और ये इसका नो लोड का इसका जो कोर का सर्किट है फ्रेंड्स। ये कोर में जितना भी हमारा लॉसेस होगा ये हमारा कोर का रेसिस्टेंस का कंपोनेंट में दिखाया है, और कोर में जो फ्लक्स क्रिएट हो रहे हैं that is because of is this magnetizing current. तो हम लोग जनरली नो लोड में आपको ये नेग्लेक्ट करेगा तो ये हमारा I naught is almost equal to magnetizing current है। सो ये हमारा प्राइमरी का इंड्यूस्ड ईएमएफ है, सेकेंडरी का इंड्यूस्ड ईएमएफ है, और हम लोग Magnetizing Current Test में हम लोग सेकेंडरी ओपन करेंगे। सो आपको Magnetizing करंट में फ्रेंड्स सेकेंडरी जैसे ओपन करेगा तो ऑलमोस्ट जो भी ये करंट खींचेगा that current है हमको बता देगा फ्रेंड्स। हमको अगर कोर में कोई भी प्रॉब्लम से तब क्या होगा, हमारा करंट बढ़ेगा, इसका जो करंट है बढ़ेगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो अगर आपको Magnetizing करंट है आपको नॉर्मल से ज़्यादा है, आपको जो टेस्ट रिपोर्ट है फैक्ट्री एक्सेप्टेंस टेस्ट रिपोर्ट से अगर आपको ज़्यादा मिल रहा है, मतलब आपको कोई भी कोर का इश्यू से है या नहीं है तो आपको प्राइमरी वाइंडिंग में कोई भी शॉर्ट है तब भी आपको ये करंट वैल्यू नॉर्मल से ज़्यादा आएगा। अगर आपको कोई भी कोर का इश्यू है नहीं है तो प्राइमरी वाइंडिंग में कोई ओपन सर्क्यूट है तब आपको क्या होगा फ्रेंड्स, आपको अगर प्राइमरी वाइंडिंग में ओपन है तो आपको इसमें क्या होगा, करंट आपको एकदम आएगा ही नहीं Magnetizing करंट, ठीक है। आपको ऐसे आपको कोर का इश्यूज या नहीं है तो वाइंडिंग का कोई भी इश्यू से आपको आसान से पकड़ सकते हैं सिंपल Magnetizing करंट का वजह से, ठीक है फ्रेंड्स। और दूसरा ये आपको हम लोग वाइंडिंग रेसिस्टेंस मेजरमेंट टेस्ट का पहले एक वीडियो बनाया था, उसमें भी हम लोग बताया फ्रेंड्स जैसे ही वाइंडिंग रेसिस्टेंस टेस्ट करते हैं इसके बाद आपको कोर में डीमैग्नेटाइजेशन कम्प्लीटली हुआ है नहीं है या नहीं तो कोर में कोई भी रेमानेंस फ्लक्स है वो भी आपको कोर।
Magnetizing करंट का थ्रू पता चलेगा। अगर कोर में कोई रेमिनेंस फ्लक्स है तो ये Magnetizing करंट भी हमको कम देगा। अगर आपको कोर में नेगेटिव है तो आपको इसको ज़्यादा लगेगा। सो एक्चुअल से ज़्यादा आ रहा है तो आपको एक बार बंद करके दोबारा आप टेस्ट कर दीजिए, इससे भी आपको कोर नलिफाई हो रहे नहीं हो रहे आपको पता चल जाएगा। तो आपको कोर में कोई भी रेमिनेंस फ्लक्स है वो भी आपको पता चल जाएगा। और इसका जो मैकेनिकल इंटीग्रिटी है, जो भी आपको मैं आपको बताया था, ये प्राइमरी वाइंडिंग में कोई भी शॉर्ट सर्किट हुआ या नहीं है तो ओपन सर्किट हुआ या नहीं है तो कोर का रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम से है वो भी आपको पता चल जाएगा फ्रेंड्स। अगर आपको कोर का लॉसेस, जनरली आपको कोर का इंटर लैमिनेशन, जो लैमिनेशन का बीच में अगर इंसुलेशन ब्रेक हो गया तब आपको क्या होगा, ये कंपोनेंट ज़्यादा हो गया, तब इसकी वजह से आपको जो Magnetizing करंट, जो इसका करंट रहेगा वो भी आपको बढ़ेगा, उससे आपको पता चल जाएगा आपको ये कोर में या नहीं है तो वाइंडिंग में इश्यू है। तो ये बहुत ही सिंपल और बेसिक टेस्ट है फ्रेंड्स। इससे आपको सारे के सारे आपको वाइंडिंग का इंसुलेशन डिटेल्स या कोर का इश्यूज या नहीं तो शॉर्ट सर्किट टर्न्स, वो सारे के सारे वेरी बेसिक सिंपल प्रिंसिपल से हमारा बेसिक एक, एक, एक दो अमीटर से हम लोग आसान से इसका Magnetizing करंट मेजर करा सकते हैं और इसको हम लोग टेस्ट करा सकते हैं। बेसिक टेस्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। इसको आप देखेंगे तो अगर हम लोग डेल्टा वाइंडिंग आप ले लेगा तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, अगर प्राइमरी डेल्टा है तो हम लोग थ्री फेस का AC supply volt four fifteen volt हमारा अवेलेबल थ्री फेस सप्लाई है, वो वोल्टेज हम लोग इंजेक्ट कर देंगे और तीनों फेज में हम लोग करंट नोट कर देंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तीनों फेज में हम लोग करंट नोट करेंगे, ठीक है। अगर इनकेस ऑफ स्टार वाइंडिंग है, डेल्टा वाइंडिंग है तो ऐसे है, स्टार वाइंडिंग है तो भी सेम है, हम लोग तीनों फेज में हम लोग करंट नोट करेंगे। लेकिन डेल्टा में क्या है, हमारा लाइन करंट आएगा, स्टार में हमारा फेस करंट आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। लेकिन जो हम लोग को फैक्ट्री एक्सेप्टेंस टेस्ट रिपोर्ट है उससे हम लोग कंपेयर करेंगे। अगर इसमें आप देखेंगे तो फ्रेंड्स जनरली हमारा मैग्नेटाइजिंग को, जो हमारा Magnetizing बैलेंस टेस्ट में मैं आपको बता दूंगा फ्रेंड्स, इसमें बारे में आपको जनरली मिडिल कोर में थोड़ा सा कम Magnetizing करंट लेगा फ्रेंड्स, बाहर वाला कोर में थोड़ा सा ज़्यादा लेगा क्योंकि आपको मैग्नेटिक रिलक्टेंस है वो ज़्यादा रहता है बाहर वाला कोर में। सो, इसीलिए आपको जो Magnetizing करंट है जनरली मिली एम्पियर में ही रहेगा और वो आपको हर एक टैप में Magnetizing करंट हमेशा आपको हर एक टैप में लेना पड़ेगा, या नहीं है तो नॉमिनल टैप और मिनिमम और मैक्सिमम टैप में तो आपको कंपलसरी लेना है फ्रेंड्स, ठीक है। सो Magnetizing करंट से आपको बेसिक चीज़ है जो आपको सारे के सारे पता चलेगा। और Magnetizing करंट प्रेफरेबली आपको एच वी वाइंडिंग का तरफ ही ले लीजिए, सो that आपको टैप का हिसाब से इसका टैप, टैप का ये जो हमारा टैप का इसका कांटेक्ट है टैप चेंजर का, उसका हेल्दीनेस भी आपको एक सिंपल टेस्ट है Magnetizing करंट से आपको आसान से आप पकड़ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो ये हमारा Magnetizing Current Test का वीडियो है, हमारा साथ आगे भी बनाता रहिए friends for more and interesting videos. Thank you friends.